Morning class 3rd, Welcome in your Maths Online classes आज हम हमारा new chapter शुरू कर रहे हैं, Multiplication तो आपको पता है किसी भी chapter को शुरू करने से पहले उसकी get going करते हैं हम तो यहां हमें grid complete करनी हैं जैसे 6-3 जा 18, 3-1 जा 3, 3-4 जा 12, 3-10 जा 30, 3-9 जा 27, 3-7 जा 21 6-5 जा 30, 6-1 जा 6, 5-5 जा 5, 5 से करनी हैं इसको multiply 5-4 जा 20, तो इसी तरह से आपको number grid को complete करना है इन्हें आपस में यहां से, इस number को इन सब से, फिर इस number को इन सब से multiply करना है Complete the missing multiplication 3-5 जा 15, 3-8 जा 24, 3-4 जा 12 5-4 जा 20, उसके बाद 3-5 जा 15, 3-8 जा 24, 3-4 जा 12 4-5 जा 20, 4-8 जा 32, 4-4 जा 16 6-5 जा 30, 6-8 जा 48, 6-4 जा 24 अब यहां पर 49 जो है 7 का multiple से और 7 बार बोलने पर ही आता है 7-7 जा 49, 7-5 जा 35, 7-4 जा 28 अब 11-7 जा 77, 11-5 जा 55, 11-4 जा 44 अब 168 जा रहा है तो 7 से कितनी बार आएगा 24 जा 24 जा 168, 24-5 जा 120, 24-4 जा 96 उसके बाद यहां देखी 48 जा 36 जा 36 जा 36 जा 36, 6-6 जा 6, 6-2 जा 24, 6-3 जा 36, 6-7 जा 42, 6-8 जा 48 6-10 जा 60 अब यहां देखिए 6 को किस से डिवाइड करने पर 48 जा 48 जा 48, 8-8 जा 64, 8-10 जा 80 अब यहां 10 को किस से करेंगी जब 300 जा 30 36 जा 180, 38 जा 240, 30-10 जा 300 अब यहां सिंपल है, सर्कल दा प्रोडेक्ट एंड राइड दा फैक्टर्स जिन दो नंबर्स को मल्टिप्लाइ करने पर जो नंबर मिलता है उसे फैक्टर कहते हैं प्रोडेक्ट कहते हैं और जो नंबर्स होते हैं वो फैक्टर्स होते हैं जैसे यहां पर 2 x 2, 4 है तो 4 तो हमारा प्रोडेक्ट हो गया और 2 और 2 उसके फैक्टर्स हो गया 1 x 5, 5 है तो 5 तो हमारा प्रोडेक्ट हो गया और 1 और 5 हमारे फैक्टर्स हो गया 7, 5 जा 35 यहां आपको करना है 9, 2 जा 18 यह हो जाएगा आपका 3, 7 जा 21, missing multiply है 7 का टेबल आप दोनों में से किसी से भी कर दो 7 का टेबल आप बोलो कितनी बार बोलने पर 63 आएगा 9 बार 6 का टेबल कितनी बार बोलने पर आएगा 42, 6 बार 9 का टेबल कितनी बार 54 आएगा बोलने पर 6 बार तो इस तरह से आपकी exercise 1 का 1, 2 और 3 question complete हो जाएगा उसके बाद आती है आपकी exercise 2 यह आपकी same उसी exercise की तरह है 1 5 जा 5 2 5 जा 10 3 5 जा 15 4 5 जा 20 5 5 जा 25 6 5 जा 30 7 5 जा 75 9 5 जा 45 यहां 50 तो यह एक तरह से आप देखोगे तो आपके 5 का 6 का 7 का 8 का और 9 का table ही चलता जाएगा क्योंकि number गेड़ी यहां 1 to 10 तक दे रखी है और filling multiplication 7 8 जा 56 3 9 जा 27 अब यहां आपको greater than less than और equal का sign लगाना है कैसे यहां आपको दे रखा 36 यहां 3 into 6 होगे 18 तो दोनों में से बड़ा नंबर कौन सा है 36 7 6 जा 42 7 और 6 होगे 13 42 बड़ा है आपका 5 8 जा 40 8 5 जा 40 equal आजाएंगे इस तरह से आपको 1 और 2 दोनों exercise अपनी complete करके मैं को send करने है करने हूँ झाओगे